durg के आरटीओ कार्यालय की तरफ से घर जा रहे एक्टिवा चालक को बीती रात एक अज्ञात वाहन चालक ने ठोकर मार दी, जिससे एक्टिवा चालक युवक की मौके पर ही दर्दनाक मौत हो गई। durg शहर में बीती रात एक अज्ञात वाहन चालक ने तेज एवं लापरवाही पूर्वक वाहन चलाते हुए एक्टिवा चालक को टक्कर मारकर फरार हो गया। इस घटना में एक्टिवा चालक युवक की मौके पर ही दर्दनाक मौत हो गई। मौके पर पहुंची पद्मनाभपुर थाना पुलिस ने शव को जिला अस्पताल के लिए रवाना किया और अज्ञात वाहन चालक के खिलाफ धारा एक सौ चौरानवे के तहत अपराध दर्ज कर जांच में लिया। इस संबंध में पद्मनाभपुर थाना प्रभारी अंबिका प्रसाद ध्रुव ने बताया कि शुक्रवार देर रात लगभग ढाई बजे सुभाष नगर वार्ड बयालीस दुर्गा मंदिर के पास रहने वाला नीरज नागवंशी अपनी एक्टिवा वाहन से आरटीओ कार्यालय मेन रोड के सामने से अपने घर की ओर जा रहा था। इस दौरान अज्ञात वाहन चालक ने तेज एवं लापरवाही पूर्वक वाहन चलाते हुए नीरज नागवंशी की एक्टिवा को जमकर टक्कर मार दी। इससे नीरज को गंभीर चोटें आई है और उसने मौके पर ही दम तोड़ दिया। टक्कर मारने के बाद अज्ञात वाहन चालक तेजी से फरार भी हो गया। लोगों ने इसकी सूचना पुलिस को दी और मौके पर पद्मनाभपुर पुलिस पहुंचकर जांच प्रारंभ कर दी, जिसमें श्री ध्रुव ने बताया कि आसपास लगे सीसीटीवी कैमरे के फुटेज को खंगाला जा रहा है और अज्ञात वाहन चालक की पतासाजी की जा रही है। जल्द ही आरोपी शिकंजे में होगा। ACN news के लिए durg से नसीम फारूकी की report.